Hey welcome back to our channel AJANTI BUBU TECH। आज की इस वीडियो में जानेंगे आप Facebook page कैसे क्रिएट करेंगे। तो चैनल पे नए तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए। तो चलो वीडियो करते हैं शुरू। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, अपने Facebook को लॉगिन कर लेना चाहिए। आप पीसी में कर रहे हैं, लैपटॉप से कर रहे हैं या मोबाइल फ़ोन से कर रहे हैं, आपने अपने Facebook को लॉगिन कर लेना। अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं ऊपर एक थ्री डॉट दिख रहा होगा, आप थ्री डॉट पर क्लिक करना है तो आपके सामने इस तरह का आ जाएंगे। ओके, तो आपने पेजेस में क्लिक करना है। अगर आप डेस्कटॉप से कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको जो पेजेस दिख रहा है पेजेस में आपने क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट आप देखेंगे क्रिएट अ न्यू पेज, आपने इसमें क्लिक कर लेना है। पेज नेम रिक्वायर्ड, आपने यहाँ पे पेज नेम डाल लेना अपना। ओके, जो भी आपका पेज का आप नाम रखना चाहते हैं। एंड कैटेगरी रिक्वायर्ड, तो यहाँ से कैटेगरी जैसे आपका रेस्टोरेंट है या फिर आपका फास्ट फूड रेस्टोरेंट है, ऑनलाइन शॉपिंग का है, जो भी आपका पेज है उसकी कैटेगरी आपने यहाँ पे चूज़ कर लेनी है। ओके, नीचे डिस्क्रिप्शन है, इसमें आप अपने पेज के बारे में बता सकते हैं डिटेल में, अगर आप कुछ बताना चाहते हैं, एड्रेस वेड्रेस, ये जो भी अगर आप अपने पेज से रिलेटेड जो भी आप इसमें डालना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं। ओके, उसके बाद आपने क्रिएट पेज पर क्लिक करना है। ओके, यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने नाम डाल लिया टीके शॉप, ये कॉफ़ी शॉप है और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में ज़्यादा कुछ लिखा नहीं है अभी, तो आप लिख सकते हैं। उसके बाद क्रिएट पेज पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पे ऊपर आप देखेंगे ये अभी डेस्कटॉप साइट पे आपको दिखा रहा है। अगर आप मोबाइल पे देखना चाहते हैं तो मोबाइल पे कर लें, मोबाइल पे आपको इस तरह का दिखाई देगा ये पेज। ओके, एंड डेस्कटॉप पे आपको इस तरह का दिखाई देगा। तो क्रिएट पेज पे क्लिक करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपने इमेज यहाँ पे ऐड योर प्रोफाइल पिक्चर डाल लेना है। उसके बाद ऐड योर कवर, तो कवर डालने के बाद आपने सेव कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप मोबाइल पे देखना चाहते हैं ऐसा आपको दिखेगा एंड डेस्कटॉप पे इस तरह का, तो नीचे आपने फिर सेव कर लेना है। नेक्स्ट आप देखेंगे connect your Facebook page to WhatsApp, यहाँ पे आपको अपना व्हाट्सअप नंबर डालना है एंड सेंड कोड। उसके बाद आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, आपने उसको कंफर्म कर लेना है। अगर आप डालना चाहते हैं पेज पे तो ओके, अगर नहीं डालना चाहते हैं तो आप उसको कैंसिल कर सकते हैं ऊपर से। ओके, उसके बाद लीव कर देना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपका पेज इस तरह का आपको दिखाई देगा जो आपने बनाया है। एंड यहाँ पे आपको ऐड बटन का ऑप्शन है, यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बटन्स आएंगे जैसे फॉलो का and start order, okay, contact us या call now, send WhatsApp message. तो बट ये जो भी चीज़ें हैं ये बटन पाने के लिए आपको उसमें अपना, जैसे आप कॉन्टैक्ट कॉल नाउ करेंगे तो आपको इसमें अपना मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा। ओके, एंड उसके बाद आपने सेव कर देना है। तो वहाँ पे आपको, आपको मतलब Facebook page से आपको कॉल कर सकता है, वहाँ से आपको कॉल करेगा तो सीधा आपके नंबर पे कॉल आएगा। वैसे ही आप दूसरी चीज़ अगर व्हाट्सअप डालना चाहते हैं तो व्हाट्सअप का नंबर यहाँ पे आप डाल सकते हैं। सेंड ईमेल, ईमेल का अगर आपको बटन चाहिए तो आपको ईमेल एड्रेस यहाँ पे डालना पड़ेगा, उसको आपने सेव कर देना है। तो यहाँ पे आपको जो जो आप अपने पेज पे देना चाहते हैं, ओके, यहाँ पे सेंड मैसेज, ओके, ईमेल का आपको है, कॉल का, फॉलो का, तो सब ये आपको डालने पड़ेंगे। कॉन्टैक्ट अस का भी है, अगर आप इसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको website अगर आपकी है तो आप website का अपना लिंक डाल सकते हैं इसमें। और अगर आप website बनाना चाहते हैं फ्री में तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। ओके, एंड नेक्स्ट नीचे आप यहाँ पे देंगे set your page up to for success. तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको यहाँ पे दिख रहा है four of fifteen steps completed. Okay, तो स्क्रॉल डाउन करेंगे आप जैसे, तो यहाँ पे आपको दिखेगा क्रिएट पेज नेम, ये कंप्लीटेड है, choose category, add a cover photo and add description, ये हमारा कंप्लीट हो चुका है अभी तक का। एंड सेवन स्टेप्स लेफ्ट, तो हमारे सात स्टेप्स छूटे हैं, वो क्या क्या है मैं देख आपको website जैसे हमने बता दिया, आपकी website है तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पे ऐड website पर क्लिक करेंगे आप तो आपकी website का जो यूआरएल है आप यहाँ पे डाल सकते हैं। लोकेशन इन्फो, अपने लोकेशन आप दे सकते हैं इसमें, जैसे ऐड लोकेशन इन्फो में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपना एड्रेस दे सकते हैं, एड्रेस जो प्रॉपर है, सिटी, जिप कोड, ओके, ये सब डालने के बाद आप एंड नीचे मैप में यहाँ पे आप अपना लोकेशन इसमें देख सकते हैं। अगर आपके पास लोकेशन नहीं तो आप नीचे वाले में क्लिक कर सकते हैं, my page does not have a location. Okay, and next next आप यहाँ पे देखेंगे ऐड आवर्स, तो ऐड आवर्स में आप अपनी ओपनिंग एंड क्लोजिंग आवर्स जो आपकी हैं वो आप डाल सकते हैं। एंड परमानेंटली क्लोज हमेशा के लिए बंद हो गया तो आप वो कर सकते हैं। Open on the selected hours को कभी कभी खुलता है तो आप वो सिलेक्टेड आवर्स इसमें डाल सकते हैं। जैसे सिलेक्टेड आवर्स में जैसे मैं मंडे को नहीं खोलता हूँ, ट्यूसडे को नहीं खोलता हूँ, वेनसडे को खोलता हूँ, और वेनसडे को मैं जितने बजे खोलता हूँ वो मैं टाइमिंग डाल लूँगा यहाँ पे। ओके, जितने बजे मेरी दुकान खुलती है सुबह या जो भी है, आप जैसे उस तरह से आप यहाँ पे डाल सकते हैं timing. Okay, and closing time आप यहाँ पे क्लोजिंग टाइमिंग भी डाल सकते हैं अपने हिसाब से ही। नेक्स्ट आपको यहाँ पे आ रहा है add a menu tab to your page, तो आपका मेन्यू है तो आप यहाँ पे मेन्यू डाल सकते हैं। आप जिस जो अपना पेज का कैटेगरी चूज़ करेंगे उसी हिसाब से आपको यहाँ पे दिखाई देगा। ओके, नीचे यहाँ पे फ़ोन नंबर आप डाल सकते हैं अपना, एक्शन बटन, तो ये सब कुछ आप इस तरह से कर सकते हैं। एंड नीचे आप देखेंगे यहाँ पे फिर थ्री स्टेप्स लेफ्ट, तो अभी तीन जो स्टेप्स बचे हैं वो देख लेते हैं। इनवाइट फ्रेंड्स, इनवाइट टेन और मोर फ्रेंड्स, तो आपको दस फ्रेंड्स को इनवाइट करना है तो इनवाइट फ्रेंड्स में आप क्लिक करेंगे तो अपने किसी भी फ्रेंड्स को आप इनवाइट कर सकते हैं। Okay, and create a welcome post, तो इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपका एक वेलकम पोस्ट बन जाएगा automatically. And view your Q R code, तो यहाँ पे आप अपना क्यू आर कोड दे सकते हैं।
और यहाँ से आप अपने फ्रेंड्स को इनवाइट कर सकते हैं नीचे से, एंड सी ऑल फ्रेंड्स करेंगे इनवाइट, आप यहाँ से अपने फ्रेंड्स को इनवाइट कर पाएंगे। और यहाँ से आप देखेंगे अपने मैसेजेस आप ऊपर से देख सकते हैं। यहाँ से आप फ़ोटोज़, वीडियोज़ जो भी पोस्ट है अपनी पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं आप यहाँ से। ओके, तो वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ बताने लायक है भी नहीं, क्योंकि आसान सा ये पेज क्रिएट करना। ओके, तो इसी तरह सिंपल से स्टेप्स फॉलो करके आप अपना पेज क्रिएट कर सकते हैं। बाकी आप बाद में अपने पेज को और भी एडिट कर सकते हैं। ओके, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए। And thanks for watching, see you in next video.